तो देखिए, जैसे ही हमने यहाँ पर इस विद्यालय में बहुत छोटा सा है, इसमें एंट्री की है, सबसे पहले हमें फ्रंट में परम पूज्य बाबा साहब जो कि संविधान के रचयिता हैं और देश के प्रथम कानून मंत्री हैं, उनकी तस्वीर लगी दिखाई दे रही है। तो इसी से आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो एक लक्ष्य है और ख़ासकर जो आपको एक बोर्ड दिखाई दे रहा होगा एजुकेशन फॉर चेंज।
वर्तमान में इस पंचायत का पंचायत समिति सदस्य भी है और यहाँ हम अभी पढ़ा रहे हैं बच्चों सबका।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NB NEWS 24x7 नीलम बौद्ध के साथ। और साथियों, आज हूँ मैं जो भारत का आखिरी गांव पड़ता है नेपाल बॉर्डर पर, सोनबरसा। जी हाँ, सोनबरसा प्रखंड है और उसमें बहुत सारे गांव हैं, उसी में से एक गांव है, मुझे नाम तो नहीं पता, लेकिन जिस तरह से मैंने यहाँ के हालात देखे, स्थिति देखी, बहुत ही दुख हुआ। क्योंकि कहीं ना कहीं आज अगर आज़ादी के 75 साल के बाद सरकारें जिस तरह से अमृत महोत्सव मना रही हैं, समानता की बातें कर रही हैं, सबका साथ सबका विकास की बात कर, लेकिन जिस तरह से आप देख रहे हैं कि जो ये गाँव है, इसकी जो स्थिति है वो काफ़ी दयनीय है। और देखिए, मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा मंजर दिखा दूँ, यहाँ का गली का नज़ारा है। और अब देखिए आज लोग किस तरह के हालातों में यहाँ पर अपने जीवन को यापन कर रहे हैं, बांस के द्वारा या लकड़ी के द्वारा। आज भी कच्चे मकान आपको आज़ादी के 75 साल के बाद भारत देश में बहुत बड़ी संख्या में देखने को मिल जाते हैं। ऐसे ही हालातों में यहाँ पर एक ऐसा स्कूल, एक ऐसा प्रयास चल रहा है जिसे मुझे आपको दिखाना चाहिए। तो आइए मैं आपको लेकर चलती हूँ उस स्कूल की तरफ। तो देखिए, जैसे ही हमने यहाँ पर इस विद्यालय में बहुत छोटा सा है, इसमें एंट्री की है, सबसे पहले हमें फ्रंट में परम पूज्य बाबा साहब जो कि संविधान के रचयिता हैं और देश के प्रथम कानून मंत्री हैं, उनकी तस्वीर लगी दिखाई दे रही है। तो इसी से आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो एक लक्ष्य है और ख़ासकर जो आपको एक बोर्ड दिखाई दे रहा होगा एजुकेशन फॉर चेंज, इसी के तहत ये जो क्लास है वो चल रही है। तो एक बार हम इनसे जुड़ने का प्रयास कर लेंगे यहाँ पर किस। जय भीम।
तो देखिए जिस तरह से यहाँ पर स्वागत हुआ है जय भीम से, और जय भीम का जब कहें इस तरह से उद्बोध होता है तो कहीं ना कहीं एक अलग ही अनुभूति होती है। और यहाँ पर मेरे साथ में सर है, उनसे जुड़ने का प्रयास करूँगी। सर नाम क्या आपका?
मेरा नाम मनोज कुमार राम है। अभी वर्तमान में इस पंचायत का पंचायत समिति सदस्य भी है और यहाँ हम अभी पढ़ा रहे हैं बच्चों सबका, बच्चों सब।
अच्छा, जिस तरह से सर हमने देखा बोर्ड लगा हुआ है एजुकेशन फॉर चेंज, तो ये क्या है और किस तरह से काम कर रही है यहाँ पर?
अब एजुकेशन फॉर चेंज के अंतर्गत जो है बहुत सारे बच्चे निःशुल्क भी पढ़ते हैं, बहुत सारे पैसे भी देते हैं। तो जो निःशुल्क पढ़ते हैं हम अब काफ़ी हद तक जितने गरीब बच्चे हैं तो गरीब बच्चों को अधिक से अधिक हम जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि ताकि वह आगे आ कर के और समाज को आगे बढ़ाए। हम एक एक बच्चा जितना भी होगा हमारे यहाँ, हमारे क्षेत्र में जो पढ़ने वाला हम सब कुछ हमारा ख्वाहिश ही है कि एक एक बच्चा को शिक्षित कर दे ताकि वह अपना भविष्य सुधार ले और आगे अपना कदम स्वयं बढ़ा ले। जब अपना शिक्षा जब ग्रहण कर लेगा तो आने वाला भविष्य भी उसका सुधर जाएगा और गाँव का लाइफ भी बदल जाएगा।
तो यहाँ पर आप बेसिकली स्कूल से और कॉलेज से जुड़ी हुई शिक्षा देते हैं या फिर कंपटीशन की भी तैयारी कराते हैं?
कंपटीशन के भी बच्चे हैं कुछ इसमें जो तैयारी कर रहे हैं, जो बीपीएससी जो टीचर के जो बीपीएससी के अभी निकला है उनका भी तैयारी कर रहे हैं, कुछ दरोगा का भी तैयारी कर रहे हैं इसमें, तो वो कंपटीशन भी दे रहे हैं। प्लस में जो मैट्रिक इंटर इंटरमीडिएट तक जो जो है आर्ट्स और साइंस का भी बैच हम पढ़ाते हैं यहाँ पर, तो इस तरह से चलता है।
तो प्रतिदिन कितने स्टूडेंट्स आते हैं यहाँ पर?
लगभग में सौ बच्चे रहते हैं, सौ बच्चे रहते हैं यहाँ पे।
सौ बच्चे रहते हैं। तो सर जो आपकी आजीविका है, क्योंकि आपने बताया कि निःशुल्क यहाँ पर पढ़ा रहे हैं, कुछ बच्चे हैं थोड़ा बहुत आपको फीस पे करते हैं, तो घर की आजीविका क्या उससे चल जाती है?
हम्म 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 अ, चल जाता है।
सर जानना चाहूँगी जिस तरह से इस गांव के हमने हालात देखे, काफ़ी दयनीय स्थिति है, तो इतने दयनीय स्थिति में और ख़ासकर जिस तरह से हम ये देख रहे हैं इस पर छत भी मतलब पक्की नहीं है और ठीक ठाक मतलब व्यवस्था भी नहीं है, तो किस तरह से मैनेज करते हैं इसको?
तो इसमें जो है बहुत सारे सामाजिक व्यक्ति भी जो है जो हेल्प करते हैं उसके द्वारा चलता है।
अच्छा, सामाजिक लोग का हेल्प करते हैं आपको?
जी।
हाँ सर, अभी हम जैसे ही एंट्री की हमने यहाँ पर जो संविधान के रचयिता परम पूज्य बाबा साहब उनकी तस्वीर लगाई है, तो उसके पीछे क्या कारण है आपका?
देखिए बाबा साहेब का जो है हम बहुत बड़े भक्त हैं शुरू से ही। जिस समय से हम पढ़ाई स्टार्ट किए थे तो उनका एक ही वचन था कि शिक्षित बनो, संगठित हो, संघर्ष करो। तो हम सभी बच्चों को यही बताते हैं कि आप जो है बाबा साहब के जो बताए हुए मार्ग से है उस पर चलिए, और जब उस पर चलिएगा तो वह बहुत बड़े आगे चल के निकलिए निकलिएगा, क्योंकि उनका जो जीवन था दुख से भरा हुआ था और वो किस प्रकार से अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए काम किए वह उसके बारे में विशेष करके फोकस करते हैं बच्चों को और पढ़ाई में आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं।
जी चलिए हम यहाँ पर कुछ छात्र छात्राओं से भी जुड़ने का प्रयास करेंगे। बेटा नाम क्या आपका?
सुधा कुमारी।
आ, कौन सी कक्षा में पढ़ रहे हो अभी?
टेंथ।
टेंथ क्लास में। तो यहाँ पर जो सर पढ़ाते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाते हैं आपको?
साइंस, भूगोल, मैथ इंग्लिश
मतलब ऑल ओवर सारे सब्जेक्ट पढ़ाते हैं।
सारे सब्जेक्ट पढ़ाते हैं।
सारे सब्जेक्ट पढ़ाते हैं। तो और भी बच्चे हैं, उनसे भी जुड़ेंगे हम। बेटा नाम क्या आपका?
रोशनी कुमारी।
हाँ, रोशनी, कौन सी कक्षा में पढ़ रहे हो?
टेंथ में।
टेंथ क्लास में। तो यहाँ पर जो सर पढ़ाते हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाते हैं?
Physics chemistry biology S S T सब सब्जेक्ट पढ़ाते हैं।
तो इनका जो पढ़ाया हुआ है समझ में आता है?
जी।
स्कूल में जो टीचर पढ़ाते हैं उनसे अच्छा पढ़ाते हैं या उनके इक्वल पढ़ा रहे हैं?
उससे अच्छा पढ़ाते हैं।
उनसे अच्छा पढ़ा रहे हैं। तो देखिए, जहाँ पर अगर मैं दिल्ली की बात करूँ, भारत की राजधानी की, वहाँ पर अगर एक सब्जेक्ट टेंथ क्लास का स्टूडेंट पढ़ता है तो कम से कम उसको ढाई तीन हज़ार रुपये पर मंथ पे करना पड़ता है एक सब्जेक्ट का। लेकिन यहाँ पर सर जो सामाजिक एक मैं क्रांति कह सकती हूँ इसको, एजुकेशन फॉर चेंज की तरफ से जिस तरह से ये सारे सब्जेक्ट पढ़ाने का काम करें, तो वास्तव में ये बहुत ही अच्छा काम है। बेटा, बेटा नाम क्या है?
अमृता कुमारी।
आ, कौन सी कक्षा में पढ़ रहे हो?
बीए में।
अच्छा, बीए में पढ़ रहे हो। तो बीए किससे कर रहे हो, क्या कौन सी स्ट्रीम है?
History honours.
हिस्ट्री ऑनर्स से कर रहे हो। तो सर हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं आपको?
जी।
कितने घंटे क्लास लगती है?
दो घंटे।
दो घंटे। तो अभी बेसिक जो आपका सिलेबस है कितना हो चुका है?
जी मतलब अभी प्रथम प्रथम में है अभी।
प्रथम में है।
जी।
अच्छा, आपके यहाँ पर जो जीतन मांझी थे, याद है? हिस्ट्री पढ़ते हो आप, मैं इसलिए पूछ रही हूँ।
जीतन राम मांझी। जी। जी जी।
क्या जानते हो उनके बारे में?
बिहार के मुख्यमंत्री।
बिहार के मुख्यमंत्री हैं।
जी।
पहले थे या अब हैं?
पहले थे।
पहले थे, अब कौन है वर्तमान में?
अभी नीतीश कुमार।
नीतीश कुमार जी है। तो उनकी सरकार कैसा काम कर रही है?
ठीक ठाक ही है।
ठीक ठाक है। राजनीति में रुचि रखते हो?
जी अभी तो पढ़ाई में ही है।
अच्छा, अभी पढ़ाई में है। तो देखिए, अभी बच्चे हैं और उनका बेसिक आधार पढ़ाई होना चाहिए। आपका नाम क्या है?
संगीता कुमारी.
हाँ, कौन सी कक्षा में पढ़ रहे हो संगीता?
Part two B A part two.
अच्छा, सब्जेक्ट क्या है?
History honours.
अच्छा, हिस्ट्री ऑनर्स कर रहे हैं। क्या बनना चाहते हो?
दरोगा।
हिस्ट्री पढ़ के दरोगा?
जी इसीलिए हिस्ट्री लिए हैं।
अच्छा, इसलिए हिस्ट्री लिए। तो क्या करना चाहते हो और कैसे बनोगे, क्या कर रहे हो उसके लिए?
मैम कंपटीशन का तैयारी है कर रहे हैं। बीए के बाद है ना बीए मेरा फाइनल हो जाएगा तो वैकेंसी आएगा तो भरेंगे इसमें।
जी। तो कितना घंटा पढ़ाई के लिए देते हो?
अभी लगभग चार घंटा दे देते हैं।
चार घंटे। और यहाँ जो सर पढ़ाते हैं उससे कितनी हेल्प मिली आपको?
मैम बहुत हेल्प मिली है। सरे से तो ये सब हुआ है कि मेरा अथी कुछ बनो सर के तो कहना था कि बी पी एस सी बनो लेकिन जो अथी रहेगा वही सही बनेंगे।
जी, तो देखिए, अपनी सुविधा के अनुसार बच्चों ने चुना है। और भी यहाँ पर दूसरी क्लास है, उसके अंदर भी मैं आपको लेकर चलना चाहूँगी और वहाँ देखते हैं अभी क्या गतिविधियाँ हो रही हैं। तो यहाँ पर देखिए आप, जय भीम सभी को। तो देखिए यहाँ पर भी जय भीम से स्वागत हुआ है। बैठिए बेटा, बैठिए आप सभी लोग।
तो हम यहाँ पर भी जुड़ेंगे बच्चों से। नाम क्या बेटा?
रितेश कुमार।
रितेश कुमार, कौन सी कक्षा में पढ़ रहे हो?
एट।
एट्थ क्लास में। तो यहाँ पर जो सर पढ़ाते हैं कितना समझ में आता है, पहले तो ये बताएं।
समझ में तो बहुत आता है।
बहुत आता है। तो मतलब अगर स्कूल में किसी तरह की समस्या होती है यहाँ पर सर से पूछते हैं, सॉर्ट आउट हो जाती हैं वो?
हाँ पूछते हैं। हाँ।
तो क्या बनना है आपको?
हमको बनना है आर्मी।
नहीं, आर्मी में जाना है।
हाँ।
चलिए ठीक है, बच्चे हैं और भी स्टूडेंट्स हैं, मैं उनसे भी जुड़ूंगी। बेटा नाम क्या है?
शिवम कुमार.
कौन सी कक्षा में पढ़ रहे हो?
Ninth.
नाइन्थ में। क्या बनना चाहते हो?
Indian army. Indian army.
Indian army. तो देखिए अभी जिस तरह से बच्चे ने बताया, जो उनका सपना है वो आंखों में तैरने लगा है और कहीं ना कहीं उसकी तैयारी बड़े अच्छे तरीके से बच्चे कर रहे हैं और उस दिशा में बढ़ भी रहे हैं। बेटा नाम क्या आपका?
हम्माद आलम।
कौन सी कक्षा में पढ़ रहे हो?
एट।
एट्थ में। क्या बनना चाहते हो?
आर्मी।
आप भी आर्मी में जाना चाहते हैं?
जी।
अच्छा, आर्मी में ही क्यों जाना चाहते हैं? अच्छा लगता है देश की सेवा करने के लिए?
जी। जी।
अच्छा, यहाँ पर जो सर पढ़ा रहे हैं, क्या क्या सब्जेक्ट पढ़ते हो आप?
अभी हम अभी कित नया नया है किताब उताब नहीं खरीदे।
अच्छा, अभी नए हो, कितना टाइम हो गया?
एक हफ़्ता।
एक हफ्ता। एक हफ्ते से अभी आ रहे हैं और एट्थ क्लास में हुए हैं। बेटा आपका नाम क्या है?
राजा कुमार।
कौन सी कक्षा में पढ़ रहे हो?
एट।
अच्छा, आप सभी एट्थ क्लास के स्टूडेंट हैं क्या?
जी।
तो अभी आ रहे हैं, पहले से आते हैं?
पहले से।
तो सर कैसा पढ़ाते हैं?
ठीक पढ़ाते हैं।
ठीक पढ़ाते हैं। तो देखिए यहाँ पर ज़्यादातर बच्चे एट्थ क्लास के हैं और बताया है कि अभी शुरुआत है, कुछ बच्चे काफ़ी पहले से आ रहे हैं, लेकिन बता रहे हैं कि सर काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं और काफ़ी हेल्प मिलती है इनको यहाँ से। और देखिए अब तक जितने भी बच्चों से मैंने बात की है सभी की तरफ से एक ही जवाब आया कि वो आर्मी में जाना चाहते हैं। इनके जवाब से ऐसे लगता है कि जैसे यहाँ पर आर्मी की ट्रेनिंग दी जाती है और उसी की क्लास लगती है। क्या बेटा यहाँ पर स्पेशली आर्मी के लिए ट्रेनिंग दी जाती है क्या? नहीं दी जाती, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं बच्चों का अपना एम है और देखिए कहीं ना कहीं बच्चे आर्मी से इंस्पायर हो, इसी के तहत वो लगातार लग रहे हैं और कहीं ना कहीं मन में देशभक्ति की भावना भी है। और इसी कड़ी में मेरे साथ में यहाँ पर संतोष अंबेडकर जी हैं जो कि एजुकेशन फॉर चेंज के संस्थापक हैं। लगातार ये हम देख रहे हैं कि जो काफ़ी ज़िले हैं उसमें बिहार के में काम कर रहे हैं और लमसम में ढाई हज़ार छात्र छात्राएं इनके अंडर में पढ़ने का काम कर रहे हैं, इनके माध्यम से क्लासें चल रही हैं। संतोष अंबेडकर जी, इतने बड़े स्तर पर बच्चों को पढ़ाना और इतनी बड़ी व्यवस्था खड़ी करना, तो ये चीज़ें पहले तो ये बताइए कहाँ से आई, किस तरह से आपको मोटिवेशन मिला और इस दिशा में जो आपके सहयोगी लोग हैं किस तरह से काम कर रहे हैं?
जय भीम नमो बुद्धाय। धन्यवाद आपका जो आप आए यहाँ पे और इस कार्य को दिखा रहे हैं। कहना ये चाह रहे हैं कि अ, समाज के सहयोग से ही ये कार्य हो रहा है और जहाँ भी देखते हैं कि टीम अच्छी है वहाँ पे हम पहुँचते हैं, हमारी टीम पहुँचती है और वहाँ पे इस तरह का एजुकेशन का कार्य करते हैं और साथ साथ बच्चों को महापुरुषों की विचारधारा भी बताना ये बहुत ज़रूरी है। आप जैसे कि देख रहे हैं कि जो ख़ास तौर पे जो लड़कियाँ हैं वो कभी ये सब ये जानते भी नहीं रहे होंगे कि हाँ बाबा साहब और सावित्री फुले कौन है। आज कम से कम ये लोग जान रहे, जय भीम बोल रहे हैं, ये बहुत बड़ी परिवर्तन है।
और कोशिश है, उम्मीद है कि और अच्छा काम करेंगे। और हम चाहते हैं कि समाज के हर बुद्धिजीवी लोग इस कारवां को बढ़ाने में सपोर्ट करें, सहयोग करें कि ताकि और बेहतर काम कर सकते। जो चाहते हैं, जो दिल में आग है और प्लानिंग है दिमाग में, वो नहीं कर पा रहे हैं कुछ साधन संसाधन के कारण। तो उम्मीद करते हैं कि होगा, एक वक्त आएगा।
जी, तो देखिए कई बार होता है कि उम्र किसी भी लक्ष्य को निर्धारित करने के लिए कोई मापदंड नहीं होती है, लेकिन जज्बा होना चाहिए, दिल में एक उमंग होनी चाहिए, एक आग होनी चाहिए किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने की। संतोष भले उम्र में बहुत कम है, लेकिन जिस तरह से उनका जो जज्बा है और बच्चों के प्रति जो एक डेडिकेशन है कि कहीं ना कहीं बच्चे शिक्षा लेकर बहुत बड़े स्तर पर अपना तो विकास करें और साथ साथ में अपने समाज का विकास करें और देश का विकास करें। अगर बच्चे पढ़ जाएंगे तो बहुत बड़े स्तर पर बदलाव की तरफ बढ़ेंगे। और जिस तरह से संतोष जो काम सरकार को करना चाहिए, आज वो काम संतोष अंबेडकर जी के माध्यम से बिहार में कई जिलों में हो रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा है और सराहनीय है। और जो लोग इनको सहयोग कर रहे हैं वो भी लोग कहीं ना कहीं साधुवाद के पात्र हैं, क्योंकि बिना सहयोग के कोई भी कार्य सफल नहीं होता है। तो मैं चाहूँगी जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट के माध्यम से बताएं कि आपको इस तरह का संघर्ष लोगों का कैसा लगा। और इसी कड़ी में मेरे साथ में मदन जी भी हैं। मदन जी भी लगातार जो सीतामढ़ी है शायद वहाँ पर एजुकेशन फॉर चेंज को देख रहे हैं और वहाँ पर बच्चों को ये पढ़ाने का काम तो करते ही करते हैं और उनकी जो पूरी टीम है वो इनको सहयोग देती है। तो मदन जी, जानना चाहूँगी आपके क्षेत्र में जो सीतामढ़ी है वहाँ पर कितने बच्चे पढ़ रहे हैं?
तकरीबन 400 प्लस बच्चे भी पढ़ रहे हैं वर्तमान में।
तो 400 बच्चे जो पढ़ रहे हैं किस तरह से मैनेज करते हैं क्लासों को?
क्लासों को जो फुली है जो टीचर लोग मैनेज करते हैं और हम लोग समय समय पे आते हैं और कोऑपरेट करते हैं और बच्चे सबको गाइडलाइन देते हैं।
कितने टीचर वहाँ पर पढ़ा रहे हैं अभी?
तकरीबन अभी सात टीचर पढ़ा रहे हैं।
सात टीचर है, निःशुल्क पढ़ाते हैं सभी?
निःशुल्क पढ़ाते हैं सभी जगह। जो तीन कोई सैलरी नहीं है, तीन सेंटर अभी काम कर रही है।
कोई सैलरी नहीं है? तो देखिए बहुत बड़ी बात है निःशुल्क एजुकेशन देना। वास्तव में जो महान पुरुषों का सपना रहा है, कहीं ना कहीं उस सपने को एजुकेशन फॉर चेंज आज लगातार सार्थक करने पर लगी हुई है। और इस तरह के लोग वास्तव में साधुवाद के पात्र हैं। चाहे जिस तरह से अभी हमने यहाँ पर सर से बात करी, वो अपना कीमती समय निकाल कर इस देश के भविष्य को संवारने में लगे हुए हैं। और जिस दिन ये देश का भविष्य संवर जाएगा तो साथियों बहुत बड़े स्तर पर देश का विकास भी हो जाएगा। और जिस परिवर्तन के लिए इस संस्था का निर्माण हुआ है वो परिवर्तन बहुत जल्दी समय में आकर रहेगा और प्रयास रहेगा। और साथ ही मैं आपसे अपील भी करना चाहूँगी, आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट के माध्यम से बताएं कि इन लोगों का जो धरातल का वर्क है वो आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो मैं चाहूँगी आप आर्थिक रूप से इन लोगों को सहयोग करें। अकाउंट नंबर मैं आपको स्क्रीन पे फ्लैश कर दूंगी और कॉन्टैक्ट नंबर भी मैं संतोष अंबेडकर जी जो कि इसके संस्थापक हैं उनका नंबर डाल दूंगी। तो आप इनको जितना हो सके उतना सहयोग करें ताकि इस देश के बच्चों को पढ़ाने में ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग उनको मिल सके।